इस वीडियो में हम example 3 जो है सॉल्व करते हैं limits and derivatives का। बहुत अच्छा एग्जाम्पल है। Limit x tends to one, x की पावर 15 माइनस वन अपॉन में x की पावर 10 माइनस वन। सबसे पहले ना डायरेक्ट सब्सटीट्यूट करेंगे, क्या आंसर आता है क्या नहीं। X 1 है तो 1 की पावर 15 हुआ माइनस वन अपॉन में x की पावर 10 है तो 1 की पावर 10 हुआ और माइनस वन। और अपने को मालूम है 1 की पावर 15 मीन्स 1 है और ये माइनस वन अपॉन में 1 की पावर 10 मीन्स 1 और ये माइनस वन, ये गेट कैंसल। आज तो, तो रिजल्ट क्या आया, zero by zero means indeterminate form आ गया। ये कौन सी फॉर्म है, इनडिटर्मिनेट फॉर्म है। अब इसको सॉल्व करना पड़ेगा, बहुत सिंपल है और बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इसको सॉल्व करेंगे। आ, एक काम करेंगे, मैं क्या कर रहा हूँ मालूम, divide N R and D R, numerator and denominator को डिवाइड कर रहा हूं मैं बाई एक्स माइनस वन से डिवाइड कर रहा हूं मैं। ये न्यूमरेटर ये डिनोमिनेटर मैं इसको डिवाइड कर रहा हूं एक्स माइनस वन। अब क्या होता देखिए आप, limit x tends to one है, ओके। अब इधर क्या है, x की पावर 15 माइनस वन है न्यूमरेटर, अब डिवाइड कर रहा हूं x माइनस वन से, x माइनस वन अपॉन में अब ये x की पावर 10 माइनस वन है, ये डिनोमिनेटर है, इसको डिवाइड कर रहा हूं मैं x माइनस वन से, x माइनस वन से। अरे किया मैं, मैं कुछ नहीं किया, मैं न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर को x माइनस वन से डिवाइड किया। ये वापस ये और ये गेट कैंसिल होके रिजल्ट ये चाहता फिर, राइट ना, राइट, ठीक है। अब ना, अब ना, अब क्या एक काम करेंगे, माइनस वन अगर ये वन है इसकी पावर में फिफ्टीन अरे दे सकता हूँ, वन की पावर फिफ्टीन वन ही होता है। अब इधर वन है इसकी पावर में टेन दे सकता हूँ, अरे वन की पावर टेन वन ही होता है। मैं इसलिए दिया, एक यहाँ पे आइडेंटिटी है, देखो आप, limit x tends to a, x की पावर एन माइनस ए की पावर एन अपॉन में x माइनस ए अगर रहा तो क्या होता वो एन ए की पावर एन माइनस वन होता। X माइनस ए, इधर भी x माइनस ए है, पावर एन एन है और x ए को टेंस करना तो क्या होता, एन ए की पावर एन माइनस वन है। अब इधर देखो जरा, न्यूमरेटर ये दोनों अब ये हुआ, डिनोमिनेटर ये हुआ। अब x माइनस ए दोनों जगह है, पावर सेम है, x ए को जाना तो एन ए की पावर एन माइनस वन होता। X माइनस वन यहाँ भी है, यहाँ भी है, पावर सेम है और x वन को टेंस करना तो इसमें इस सिचुएशन में n कितना हुआ, अरे फिफ्टीन हुआ, एन फिफ्टीन हुआ और ए कितना हुआ, अरे ए कितना हुआ, वन हुआ, वन हुआ। अब इस केस में देखो आप, x की पावर टेन माइनस वन की पावर टेन, x की पावर ए की पावर माइनस, ठीक है, यहाँ भी वो है और x वन को टेंस कर रहा, तो यहाँ पे देखो n कितना हुआ, अरे n कितना हुआ, अरे टेन हुआ और ए कितना हुआ, अरे ए वन है। तो न्यूमरेटर में यहाँ पर एक बार ये लगेगा और यहाँ डिनोमिनेटर में ये n और a लगेगा। फार्मूला यहाँ पे बताया मैं, x की पावर n है माइनस ए की पावर n है, x माइनस ए इधर भी है, x a को जाना, x की पावर यहाँ दोनों पावर सेम है और यहाँ x माइनस वन यहाँ भी था, x वन को जा रहा, यहाँ भी और यहाँ भी, ये बात अब करेंगे। अब बहुत सिंपल है, देखो आप अब फार्मूला तो सीधा बैठ रहा, एन एन कितना है यहाँ पे, एन फिफ्टीन है, फिफ्टीन इंटू ए, ए कितना है वन, वन पावर कितना एन माइनस वन, एन कितना है fifteen, fifteen minus one, numerator में divide divide divide, N ten है यहाँ पे, एन कितना है टेन, टेन इंटू ए कितना है one, one, N minus one, N कितना है टेन, टेन माइनस वन, इसको सॉल्व करो, फिफ्टीन इंटू वन की पावर फोर्टीन वन ही होता है, डिवाइडेड बाई डिवाइडेड बाई यहाँ पे देखो टेन इंटू वन की पावर नाइन, वन की पावर नाइन वन ही होता है। तो फाइनली ना यहाँ से फिफ्टीन बचा और यहाँ से टेन बचा, इसको कैंसिल आउट करो, इसको पाँच तिया पंद्रह, पाँच दुगनी दस, थ्री बाई टू इसका आंसर है। बहुत सिंपल था, इसे नोट करो, इसका रोमन टू नेक्स्ट पेज पे करेंगे। रोमन टू है limit x tends to zero under root one plus x minus one upon में एक्स है। ये इंपॉर्टेंट है, थोड़ा समझना भी है, इजी है, बहुत ईजी है, बहुत इजी है। मैं सबसे पहले डायरेक्ट सब्सटीट्यूट करता हूँ। मैं ये रूट में कितना है वन है, प्लस एक्स कितना है जीरो है, जीरो, और ये माइनस वन अपॉन में एक्स कितना है, अरे जीरो है, जीरो है। अब यहाँ पे ना वन अंडर रूट में है तो ये वन ही होता है, तो फाइनली यहाँ से मुझे वन मिला और ये माइनस वन अपॉन में जीरो है, ये ये get cancel, zero by zero indeterminate form आ गई। अब इसको सॉल्व करना है, अब इसको सॉल्व करना है, डायरेक्ट सब्सटीट्यूशन यहाँ पर फेल हो गया, zero by zero indeterminate form आ गई, टोटल सेवन इनडिटर्मिनेट फॉर्म है। ओके ठीक है, अब इसको सॉल्व करेंगे, कैसे करेंगे, कैसे करेंगे, मैं ना लेट बोल के ले रहा हूँ, मैं क्या कर रहा हूँ मैं लेट वन प्लस एक्स जो अंडर रूट है ना उसको मैं क्या बोल रहा हूँ, मैं वाई बोल रहा हूँ, वाई बोल रहा हूँ, ठीक है। अगर मेरे को यहाँ से एक्स अगर लेने का रहा तो plus one R H S में माइनस वन होता, तो मैं यहाँ से बोल सकता हूँ मैं देयरफॉर एक्स अब क्या हुआ मेरा वाई माइनस वन, ये प्लस वन को आर एच एस शिफ्ट करे तो माइनस वन हो गया। ओके, अब वैल्यू पुट करेंगे, अब वैल्यू यहाँ पे पुट करेंगे, अभी मैं लिमिट नहीं ले रहा, देखो under root one plus x value कितनी है वाई, वाई किसके अंदर, अरे रूट के अंदर, ये माइनस वन अपॉन में एक्स कितना है, यहाँ से आया एक्स वाई माइनस वन आया, वाई माइनस वन आया। ओके, अब limit, limit x tends to zero है, तो यहाँ पर देखो एक्स टेंड्स टू जीरो है तो एक्स ये, ये, ये वाई जो है इक्वल है एक्स प्लस वन है, वाई इक्वल अगर एक्स जीरो को जा रहा तो अगर मैं यहाँ जीरो रखा तो यहाँ पे वन आता, मीन्स वाई जो है वन को टेंस करता, तो लिमिट एक्स जीरो को टेंस कर रहा था, सॉल्व करे तो वाई वन को टेंस कर रहा, वाई वन को अब टेंस कर रहा। ओके ओके ओके, अब देखो क्या होता, limit y tends to one, y under root में है, रू-, रूट अगर रिमूव करे तो पावर अरे वन बाई टू होती, माइनस वन अपॉन में वाई माइनस वन है। अब क्या करेंगे, अरे अभी जो रोमन वन में जो फार्मूला करे थे हम, यही फार्मूला फिर यहाँ पे यूज होता, फार्मूला मैं यहाँ पे लिख देता हूँ मैं, limit X tends to a, x की पावर n माइनस ए की पावर n अपॉन में x माइनस ए क्या होता है, n a power n minus one होता है। अब यहाँ पे देखो आप, x माइनस ए इधर भी है इधर भी है, y minus one y minus one same है, ठीक है। X की पावर n इधर भी n होना। अब वन की पावर मैं वन बाई टू ले सकता हूं मैं, one by two means one ही होता है वो। अब x minus a, x minus a, y minus one, y minus one power भी सेम है, x a को टेंस करना, y वन को टेंस कर रहा, ओके। इसकी वैल्यू क्या है, एन ए की पावर n माइनस वन। तो यहाँ पे n कितना है बताइए मुझे, n ना अरे वन बाई टू है, और a कितना है, अरे a ना वन है, इधर a वन है। बहुत सिंपल वे से बता रहा हूं मैं, ठीक है। अब वैल्यू देखो, एन ए की पावर n माइनस वन है, n कितना है one by two, one by two into a कितना है, अरे ए वन है, वन है, पावर कितनी एन माइनस वन, एन कितना था यहाँ पे वन बाई टू था, one by two minus one. कुछ नहीं करे हम, ये वन प्लस एक्स को वाई लिए, फिर यहाँ से एक्स लेने का था तो वाई ये प्लस वन इधर शिफ्ट करें हम, वैल्यू इधर वाई आ गया और एक्स पे क्या आ गया वाई माइनस वन आया, रूट रिमूव करे तो वन बाई टू हुआ। अब ये तो फार्मूले में रखिए, ये फार्मूले में रखिए हम, ठीक है। इसको सॉल्व करो, वन बाई टू है इंटू ये वन की पावर कुछ भी रहो वन ही होता है। तो फाइनली रिजल्ट क्या आ गया है मेरा वन बाई टू। बहुत ईजी है, इसे नोट करो आप।